ओके, तो वीडियो नंबर थ्री स्टार्ट करते हैं, that are the inhibitors of folate synthase, ठीक है। सिंथेज एंजाइम है जिसको इनहिबिट करेगा। ये क्या है, अब हम जो है ना Folic Acid Antagonists डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। मैं इनको थ्री वीडियोस में डिवाइड कर दूंगा, एक साथ नहीं करूँगा क्योंकि वो वीडियो फिर बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, ठीक है। क्योंकि ये एक सिंथेज है, ठीक है, एक inhibitors of folate synthase है, एक inhibitors of folate reductase है, एक है combination of synthase and reductase. तो उन सब के अपने रेजिस्टेंसेस हैं, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन तो इधर ही हो गया, अपने अपने फार्माकोकाइनेटिक्स, अपने एडवर्स इफेक्ट्स, अपनी एंटीबैक्टीरियल स्पेक्ट्रम थोड़ा डिफरेंट होगा, थोड़ा सिमिलर ही है, तो कुछ बातें इसलिए मैंने कहा इसकी सेपरेट वीडियो बना दूँ, ठीक है। तो वीडियो नंबर थ्री में हम जो है ना inhibitors of folate synthase discuss कर रहे हैं, वीडियो नंबर फोर में रिडक्टेज एंड वीडियो नंबर फाइव में mix combination of this and this, ठीक है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं विथ दिस वीडियो, ठीक। अच्छा, तो इस इस inhibitors of folate synthase को हम क्या कहते हैं, सल्फोनामाइड्स भी कहते हैं या फिर इन शॉर्ट सल्फा ड्रग्स, ठीक है। ड्रग्स मैंने जो है ना क्लासिफिकेशन वीडियो में बता दी है, इसमें जो है ना sulfacetamide, sulfadiazine, sulfamethoxazole, sulfasalazine, silver sulfathiazine and the succinyl sulfathiazole, ठीक है। ये सारी ड्रग्स जो है ना इसमें इंक्लूड होती है, ठीक। तो और अब जो है ना इसका एंटीबैक्टीरियल स्पेक्ट्रम करते हैं जो कि है it is used against the bacteria in the urinary tract, ठीक है। और अदर जो बैक्टीरियाज हैं जो कि नोकार्डिया आपने पढ़ा होगा जो कि बैक्टीरिया है, ठीक। टॉक्सोप्लाज्मोसिस गांडी वो क्या है, पैरासाइट है। उसके अलावा क्लोरोक्विन रेजिस्टेंट मलेरिया वो भी पैरासाइट है, ठीक है। तो ये इसका एंटीबैक्टीरियल स्पेक्ट्रम होगा या फिर पैरासाइट, ठीक है। हर जगह मैं एंटीबैक्टीरियल लिख रहा था इसलिए मैंने सेम हेडिंग लिख ली क्योंकि ये तो पैरासाइट्स हैं। चलिए इनको छोड़ें। तो अब आते हैं इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन पे, ठीक है। तो video number three, video number four and video number five सबके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन सिमिलर है, ठीक है। मैं तीनों में दोबारा दोबारा एक्सप्लेन करूँगा कि दिमाग में बैठ जाए, ठीक। अच्छा, तो इसमें इस स्टेप में यह है कि पहले बता दूं कि ये स्टेप जो है ये सिर्फ माइक्रोब्स में होता है, ठीक। और जो ये स्टेप है ये माइक्रोब्स प्लस ह्यूमंस दोनों में होता है, ठीक है। डाईहाइड्रोफोलेट से टेट्राहाइड्रोफोलेट प्रोसेस, ठीक। अच्छा, तो स्टार्ट करते हैं विद दिस प्रोसेस। इसमें क्या है, ये पाबा क्या है, पैरामाइनो ब्यूटारिक एसिड है, ठीक, sorry para amino benzoic acid, sorry. अच्छा, तो ये पेटारिडीन, ये दोनों कॉम्बिनेशन से डाईहाइड्रोफोलेट बना देते हैं माइक्रोब्स, ठीक है। या फिर डायरेक्ट ग्लूटामेट है अमाइनो एसिड, उससे जो है ना डाईहाइड्रोफोलेट बना देते हैं with enzyme this synthase enzyme. बस सिर्फ सिंथेज याद कर ले और बस छोड़ ले, डाईहाइड्रोफोलेट सिंथेज के ले, ठीक है, बस सिंथेज याद कर ले। सिंथेज एंजाइम है जो कि यहाँ पे सिंथेसिस कर रहा है फोलेट की, यहाँ पे एक्टिव मैंने लिखा है तो यहाँ पे ये क्या होगा, इनएक्टिव फोलेट है, ठीक। तो इन दो प्रोसेस से डिनोवो सिंथेसिस हो रही है। ये क्या है, डिनोवो सिंथेसिस। इस डिनोवो सिंथेसिस मैंने क्यों कहा है मैं अभी बताऊंगा रेजिस्टेंस में फिर ये बात। अच्छा, तो डिनोवो सिंथेसिस होती क्या है, मतलब कि कुछ चीज़ बनाना स्क्रैच से, ठीक है। आप चाय बनाते तो चाय की पत्ती, दूध, पानी और चीनी सब कुछ लेके जो है ना चाय बनाते हैं, ठीक है। डायरेक्ट तो चाय नहीं है ना कि डायरेक्ट पैकेट से खोल के चाय डाल दी, अंदर चीनी डाल दी, सर तो कुछ नहीं है ना, ठीक। तो स्क्रैच से बना रहे हैं तो इसी तरह ही स्टेप बाय स्टेप जाएंगे। तो ये स्टेप सिर्फ माइक्रोब्स में है, ठीक, कि वो ये सब्सटेंसेस यूज़ करके डाईहाइड्रोफोलेट बना रहे हैं, ठीक। ह्यूमंस क्या करते हैं, डायरेक्ट जो है ना फोलेट अपने डाइटरी सप्लीमेंट्स से उठा लेते हैं और फिर इसको कन्वर्ट कर देते हैं डाईहाइड्रोफोलेट में, सॉरी टेट्राहाइड्रोफोलेट में, ठीक है। तो ये प्रोसेस सिर्फ माइक्रोब्स में है और ये प्रोसेस सिर्फ इनहिबिट होंगे यहाँ पे, ठीक। मतलब ये ड्रग सिर्फ ये प्रोसेस इनहिबिट करेंगे, ये प्रोसेस इनहिबिट नहीं करेंगे, ठीक है। तो जब माइक्रोब्स हैं यहाँ पे ये इनहिबिशन हो गई इस प्रोसेस की, इनहिबिशन हो गई तो डाइहाइड्रोफोलेट नहीं बनेगा। जब ये बनेगा नहीं तो ये कन्वर्ट नहीं होगा, ठीक है। ये क्या करता है, देखिए अमाइनो एसिड्स बना रहा है, प्यूरिन बना रहा है एंड पायरिमिडीन बना रहा है, ठीक है। पायरिमिडीन, ये थाइमिडीन क्या है, पायरिमिडीन ही है, ठीक। एडेनिन एंड ग्वानिन ये क्या है, प्यूरिन है, ठीक है। तो amino acids, purine and thymidine सब कुछ बना रहे हैं, जो कि इसके अब सारे बेसिक प्रोटीन प्रोटीन्स और सारे इसका जो डीएनए सिंथेसिस है सब सब कौन कंट्रोल करता है, ये इधर से कंट्रोल हो रहे हैं। तो अब हम ये स्टॉप कर रहे हैं तो इसके मेटाबॉलिज्म स्टॉप कर रहे हैं, इसके न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस स्टॉप कर रहे हैं। जब ये चीज़ें ही नहीं होगी, एडेनिन, ग्वानिन और थाइमिडीन सब कुछ बेस पेयर, ये बेस पेयर्स भी हैं, ठीक है। तो बेस पेयर्स भी नहीं होंगे तो डीएनए रेप्लिकेट भी नहीं होगा, ना जो है ना ट्रांसक्रिप्शन होगी, ना ट्रांसलेशन, सॉरी ना, ना ट्रांसलेशन होगी, ट्रांसक्रिप्शन, हाँ ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। तो सारे प्रोसेस जो है ना हम रोक रहे हैं, ठीक। तो यहाँ से इस तरह ये अप्रोच क्या है, डायरेक्ट जो है ना मॉलिक्यूलर लेवल में इसकी अप्रोच है इस ड्रग की। तो अच्छा, तो अब इसका ये मैकेनिज्म ऑफ एक्शन हो गया। अब जो नेक्स्ट ड्रग पढ़ेंगे वो रिडक्टेज होगा, जो कि ये सिंथेसिस प्रिवेंट करेगा, ठीक है। ये ह्यूमंस में भी होता है और ये माइक्रोब्स में भी होता है। ये प्रोसेस सिर्फ माइक्रोब्स में, तो हमारे जो ह्यूमन के मेटाबॉलिज्म है, जो कि हमारी भी बेसिक रिक्वायरमेंट्स है ना, ये ये प्रिवेंट नहीं होंगे, ठीक है, क्योंकि हम तो डायरेक्ट यहाँ से ही स्टार्ट करते हैं, डाइटरी सप्लीमेंट लेते हैं और यहाँ से स्टार्ट करके इस तरह जाते हैं, तो ये प्रोसेस इफेक्ट हम में नहीं होगा, ठीक। तो यहाँ पे हो गया इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। अब रेजिस्टेंस पे बात करते हैं। रेजिस्टेंस इसकी जो है ना बहुत डिफरेंट जगहों से हो सकती है। अब बात करें कि यहाँ पे जो है ना ये मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, यहाँ पे जाके इसकी इनहिबिशन करें तो हम अगर कोई ये बैक्टीरिया इस तरह कर सकते हैं कि मतलब डिफरेंट रैंडम म्यूटेशंस कर सकते हैं, प्लाज्म ये इस ग्रुप को चेंज कर लेंगे अटैचमेंट करके, इस ग्रुप को भी अटैचमेंट कर लेंगे डिफरेंट चेंज करके, तो वो फिर मॉलिक्यूल डिटेक्ट भी नहीं कर पाएगा कि यार ये तो कुछ और चीज़ आ रही है, ठीक है। तो उस तरह जो है ना इस तरह एक तरह एक तरफ की ये इनहिबिशन हो गई, ठीक है। एक ये हो गई कि डिक्रीज्ड सेलुलर परमिएबिलिटी, मतलब कि इफ्लेक्स करा रहे हैं ड्रग को, तो एक वो हो गई। एक मैंने वन बता दी कि इधर चेंज इधर चेंजेस हो गई, ठीक। यहाँ पे जो है ना इन एक ये हो गई, ठीक है, दो हो गई efflux of the drug, तो कंसंट्रेशन प्रॉपर होगी नहीं तो नहीं होगा, ठीक है। एक ये बात होगी कि हम इंक्रीज प्रोडक्शन कर दें पाबा की, या इनकी इन सबस्ट्रेट्स की क्या है इंक्रीज प्रोडक्शन कर दें। अब फॉर एग्जांपल दस ड्रग्स हैं, मतलब दस ड्रग के मॉलिक्यूल है, दस को रोक दिए हैं, ठीक है, इनकी इनहिबिशन रोक दी दस ड्रग्स दस मॉलिक्यूल्स की। अब हमारे पास इंक्रीज हो गए हैं पाबा, ठीक है, P A B A microbe ने इंक्रीज कर दिए, फ़र्ज़ करें ट्वेंटी बना दिए। अब रेस्ट ऑफ द टेन तो फ्री है ना, तो वो जाके वापस ही अपना स्टेप करते रहेंगे, ठीक है। जब ये बना रहे हैं तो एंजाइम्स भी बना देगा, इंक्रीज एंजाइम प्रोडक्शन या इंक्रीज सबस्ट्रेट प्रोडक्शन, जिसकी वजह से वापस स्टार्ट हो जाएगा प्रोसेस। तो ड्रग हो भी, लेकिन ड्रग इफेक्टिवली सब कुछ स्टॉप नहीं कर रहा, ठीक। तो ये हो गई इसकी थर्ड टाइप ऑफ रेजिस्टेंस। और इसकी रेजिस्टेंस इस तरह हो सकती है कि मतलब हमारे ह्यूमंस में जो है ना ये ये वाला इफेक्ट प्रोसेस नहीं होगा। तो एक और रेजिस्टेंस ये हो गई कि ह्यूमंस वाली बात हुई, ह्यूमंस में रेजिस्टेंस किस तरह इफेक्ट नहीं हो रही, क्योंकि वो डायरेक्ट यहाँ से प्रोसेस स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक। तो ये यहाँ से ही एक रेजिस्टेंस ले लें कि अगर ये माइक्रोब एनवायरनमेंट से फॉलेट ले रहा है, ठीक है, डिनोवो सिंथेसिस नहीं कर रहा, डिनोवो सिंथेसिस मैंने कहा था ना कि बाद में बताऊंगा, डिनोवो सिंथेसिस अब ये माइक्रोब नहीं कर रहा, तो ये प्रोसेस वो कर रहा भी नहीं है, उसने ये प्रोसेस स्किप कर दिया, डायरेक्ट यहाँ से जा रहा है, ठीक। तो इस प्रोसेस को ही ना हम इनहिबिट कर रहे थे, उसने इन्वायरमेंट से ही फॉलेट ले लिया, या अगर ह्यूमन का फॉलेट जो है ना यूज़ कर रहा है, ठीक, तो ये प्रोसेस स्किप हो गया, तो ये बनेगा बनेगा बनेगा, तो सारा जो है ना सारी रिक्वायरमेंट सबको जो है ना सब कुछ पूरा होगा, ठीक। या फिर इस इन ये इंजाइम है, इसकी इसकी जो है ना मेटा मतलब कि म्यूटेशन करके इस एंजाइम के वो रिसेप्टर चेंज कर लें जहाँ पर ड्रग अटैच हो रही थी, तो ये भी एक रेजिस्टेंस हो गई कि एंजाइम ही डिफरेंट है, तो ये ड्रग जाके किस पे जाके एक्ट करेगी, ठीक, तो उसके लिए अटैक के लिए जगह ही नहीं है, ठीक। तो ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ रेजिस्टेंसेस हो गई और मैकेनिज्म ऑफ एक्शन भी एक्सप्लेन हो गया, ठीक। तो इस मैकेनिज्म ऑफ एक्शन को मैं सेपरेट नेक्स्ट वीडियो में भी एक्सप्लेन करूँगा, दोबारा दोबारा करूँगा कि अगर कोई बात यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं हुई वहाँ पे हो जाए, या फिर अगर यहाँ पे भी एक्सप्लेन हुई हुई है अच्छा वहाँ पे भी अच्छी हुई हुई है तो दोबारा रिपीट हो जाएगी, दिमाग में बैठ जाएगी, ठीक। अच्छा, तो अब आते हैं इसके फार्माकोकाइनेटिक्स पे। ओके, तो फार्माकोकाइनेटिक्स फर्स्ट डिस्कस करते हैं एब्जॉर्प्शन एंड एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। एब्जॉर्प्शन इसकी सॉरी एडमिनिस्ट्रेशन इसकी ओरली जो है ना सारे ड्रग्स जो है ना मतलब इफेक्टिव एब्जॉर्प्शन होती है विया द स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है, एक्सेप्ट एक्सेप्ट कौन सा है, सल्फा सल्फासलाजीन, ठीक है, एक्सेप्ट एक्सेप्शन को भी हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये एडमिनिस्ट्रेशन हो कि ओरल और ये इसकी एब्जॉर्प्शन भी दोनों की हो गई, और स्मॉल इंटेस्टाइन से स्मॉल इंटेस्टाइन से एक्सेप्ट दिस, तो इसको भी हम यूज़ कर सकते हैं। क्या वो ऑब्वियसली अगर एब्जॉर्प्शन नहीं हो रही तो अब हम किस तरह यूज़ कर सकते हैं, अगर क्रोनिक बाउल डिजीज़ हो जाए, ठीक है, बाउल में मतलब हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में या फिर जीआई ट्रैक्ट में जो इन्फेक्शन हो जाए तो ये एब्जॉर्ब होनी ही नहीं है, तो ये जाके उसको टारगेट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह हम यूज़ कर सकते हैं इन चीज़ों को जो कि एब्जॉर्ब नहीं हो सकती, ठीक। उसके अलावा जो है ना ये ड्रग्स जो है ना हम एडमिनिस्ट्रेशन टॉपिकल वैसे नहीं करते, ठीक। लेकिन अगर कोई बर्न विक्टम्स हो, बर्न वाले बर्न के विक्टम्स हो, उसमें जो है ना हम यूज़ कर सकते हैं। उसमें जो है ना मफिनाइट एंड सिल्वर सल्फाडायजीन, ये ड्रग यूज़ कर सकते हैं इन बर्न पेशेंट्स में, ठीक है। बर्न पेशेंट्स में जो है ना कॉलोनाइजेशन ऑफ डिफरेंट बैक्टीरिया जो है ना उसको प्रिवेंट करने के लिए जो है ना हम ये देते थे, ठीक है। वैसे टॉपिकल नहीं देते, ठीक है, लेकिन बर्न पेशेंट्स में हम दे देते हैं टॉपिकल मफिनाइट और सिल्फर डाइजीन। लेकिन फिर भी अगर कोई रेजिस्टेंट बैक्टीरियाज होंगे तो वो तो ऑब्वियसली ग्रोथ उसमें करते रहेंगे, उनको तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा जैसे कि ये जो है ना अप्लाई हुए कि नहीं अप्लाई। लेकिन इसमें भी जो है ना प्रेफरेबल ड्रग क्या है, सिल्वर सिल्वर सल्फाडाइजीन है, मफिनाइट नहीं देते, क्योंकि अब नहीं देते क्योंकि ये जो है ना एब्जॉर्ब हो जाती है और वो जाके और एसिड बेस एंड इम्बैलेंसेस कॉज करती है, ठीक है। और ये जो है ना पेन ऑन एडमिनिस्ट्रेशन भी होती है मफिनाइट की, ठीक है। तो सल्फर सल्फर डायजीन अच्छी ड्रग है जो कि एब्जॉर्ब भी नहीं होगी वहाँ से, ठीक है। वहाँ पे जो है ना जितने बैक्टीरिया है ग्रोथ भी नहीं करेंगे, ना पेन है और अच्छी ड्रग भी है, ठीक है, यूज़फुल। तो ये होगी इसकी एडमिनिस्ट्रेशन एंड एब्जॉर्प्शन, ठीक। अब जब ब्लड में आ गई है तो अब डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन इसकी क्या है, मतलब vast into the tissue space में या बॉडी के हमारे वाटर में सब में जाके जो है ना अच्छी तरह पेनिट्रेशन करती है। और सी एस एस एफ में भी जो है ना इसकी पेनिट्रेशन है। उसके अलावा जो है ना ये प्लेसेंटा के बैरियर को भी क्रॉस कर देता है और जाके enter into the fetal fetal tissue, ठीक है, सब में जाके इसकी डिस्ट्रीब्यूशन हो रही है, ठीक है। और वाइड जो है ना डिस्ट्रीब्यूशन हो रही है हमारी बॉडी में भी, ठीक। अच्छा, और इसकी एब्जॉर्प्शन के रिलेटेड ये बात है कि कोई कुछ मतलब वो मेटाबॉलिज्म और एब्जॉर्प्शन की एक कलेक्टिव बात है, मैं यहाँ पे कर लेता हूँ। मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म में ये इसके कि मेटाबॉलिज्म बाय एसिटाइलेशन होता है, ठीक है, that is the phase two metabolism है जिसमें एसिटाइल ग्रुप अटैच हो जाता है टू द ड्रग, ठीक है। तो ड्रग प्लस एसिटाइल क्या है, इनएक्टिव है, इनएक्टिव है, जिसमें कोई एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी इसकी नहीं है, ठीक है, it lacks its any activity against microbes. लेकिन ये बात है कि एसिटाइलेशन है तो एसिटाइलेशन के रिलेटेड ये बात है कि कुछ पेशेंट्स होते हैं वो स्लो एसिटाइलेटर्स होते हैं, एसिटाइलेशन है तो स्लो एसिटाइलेटर्स, और एक होते हैं फास्ट एसिटाइलेटर्स। क्या मतलब? स्लो का मतलब ऑब्वियसली स्लो, फास्ट का मतलब वही स्पीड के रिलेटेड ही है, लेकिन यहाँ पे एसिटाइलेशन क्या रीज़न, मतलब कि स्लो का मतलब कि स्लो हो रही है, एसिटाइलेशन क्या है, मेटाबॉलिज्म है, तो यहाँ पे स्लो मेटाबॉलिज्म हो रही है। कितनी बार ये एसिटाइलेशन एसिटाइलेशन कर रहा हूँ <laughs> तो बात असल में ये है कि इनके पास एंजाइम्स डिक्रीज होते हैं, ठीक, मेटाबॉलिज्म स्लो होगी इनमें, तो मेटाबॉलिज्म जब स्लो हो रही है तो हमारी बॉडी में ज़्यादा देर के लिए पड़े रहेंगे तो टॉक्सिक इफेक्ट्स प्रोड्यूस हो सकते हैं जल्दी इन पेशेंट्स जिसमें जो स्लो एसिटाइलेटर्स हों, ठीक है। तो ये इस बंदे को भी देखना है कि अगर स्लो एसिटाइलेटर है तो उसमें डोज रिड्यूस कर देंगे, अगर फास्ट एसिटाइलेटर्स है तो फिर भी जो है फिर डोज इंक्रीज़ कर देंगे, लेकिन वो खैर है उसकी प्रॉब्लम्स नहीं आती। मतलब हम सिर्फ एसिटाइलेशन को किस लिए देख रहे हैं, क्योंकि साइड इफ़ेक्ट्स, ठीक है, कि ये है तो इनमें अगर सेम ओरल एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो एब्जॉर्प्शन तो सिमिलर हो रही है, लेकिन मेटाबॉलिज्म नहीं हो रही, तो ब्लड में ज़्यादा देर के लिए इन सब में पड़ा रहेगा तो साइड इफ़ेक्ट्स ज़्यादा आएंगे। अब मैं साइड इफ़ेक्ट जब करूँगा तो फिर आपको समझ आ जाएगी कि मैं यहाँ पे मेटाबॉलिज्म के लिए क्यों बात कर रहा हूँ, ठीक। अच्छा, अब मेटाबॉलिज्म हो गई तो अब इसकी एक्सक्रीशन, ठीक है। और ये बात के ये जब मेटाबॉलिज्म हो जाते हैं तो ये क्या बन जाते हैं, एसिडिक ड्रग बन जाती है, ठीक है, एसिडिक बन गई, इनएक्टिव एंड एसिडिक, जो कि जाके प्रेसिपिटेट कर देंगे, प्रेसिप मतलब ये जी एफ आर से जो जाके जो है ना ये एक्सक्रीट होंगे, ठीक है, और ये जाके मतलब एलिमिनेट होंगे इनसे, और ये जाके चलिए एलिमिनेट होगी इससे। और अगर बंदा है जिसकी जो है ना किडनी डिसफंक्शन है, ठीक, तो उस बंदे को जो है ना हम डोज रिड्यूस कर देंगे ताकि उसमें भी एक्सक्रीशन नहीं हो रहा। अगर स्लो एसिटाइलेटर है या ये अफेक्टेड है किडनी, दोनों में जो है ना हम क्या कर देंगे, डिक्रीज़ कर देंगे, ठीक है। अच्छा, तो मैंने प्रेसिपिटेशन की बात की थी, बस अभी आखिरी ये बात रहेगी, दे प्रेसिपिटेट इन एसिडिक या फिर न्यूट्रल पीएच भी है, ठीक है, इनमें प्रेसिपिटेट कर लेते हैं, ठीक है। प्रेसिपिटेट कर के करके क्या करते हैं, किडनी में क्रिस्टल्स बनाते हैं, ठीक है। तो अब इसके साइड इफ़ेक्ट्स में ये बात आ जाएगी, साइड इफ़ेक्ट्स, अभी वो बात भी कर दूंगा एसिटाइलेटर और ये वाली बात भी, ठीक है। अच्छा, साइड इफ़ेक्ट्स, अच्छा पहले है क्रिस्टल यूरिया, मतलब हमारे किडनी में क्या हो जाएंगे, क्रिस्टल्स प्रोड्यूस हो जाएंगे इन ड्रग्स की, जो इनएक्टिव मेटाबोलाइट्स थी वो जाके प्रेसिपिटेट हो जाएंगे। अब ये प्रेसिपिटेशन किस तरह प्रिवेंट होगी, by hydration and by alkylating the urine की। अब यूरिन को एल्काइलेट कर लिया तो एसिडिक इन्वायरमेंट में प्रेसिपिटेट हो रहे थे ना, प्रेसिपिटेशन होगी नहीं। और हाइड्रेशन का क्या मतलब, जितनी पानी ज़्यादा लेंगे उतना यूरिन आउटफ्लो ज़्यादा होगा, उतने ही ये प्रेसिपिटेट होंगे भी नहीं, ठीक है, फ्लो फ्लो आउट होते जाएंगे तो प्रेसिपिटेट नहीं होंगे तो क्रिस्टल्स बनाएंगे नहीं, ठीक है। तो ये हो गया ये इसका। और एक्सक्रीशन में मैं बात भूल गया, यहाँ पे जो है ना ब्रेस्ट मिल्क में भी क्या होते हैं, एक्सक्रीट आउट होते हैं। तो यहाँ पे इसकी कॉन्ट्रा इंडिकेशंस की बात आ गई, तो प्रेग्नेंट वुमेन ब्रेस्ट मिल्क आ गया, ठीक है, साइड इफेक्ट्स करा रहा है। और बच्चे क्या होंगे, बच्चे खामखा स्लो एसिटाइलेटर्स होंगे, क्योंकि उनका लिवर फंक्शनल मतलब इतना नहीं है, ग्रोथ लिवर की इतनी नहीं हुई हुई, एंजाइम्स लेस है, तो वो स्लो एसिटाइलेटर्स ही होंगे। तो बच्चों में भी जो है ना नहीं देंगे, प्रेग्नेंट वुमेन को भी नहीं देंगे, क्योंकि वो बच्चों को इस तरह देख सप्लाई हो रहा है इधर। तो इन पेशेंट्स में हम कॉन्ट्रा इंडिकेशन भी आ गई इनकी। ओके, तो सारी बात हो गई। यहाँ पे जो है ना ये वाली बात रह गई एसिटाइलेशन वाली, जो मैंने कहा था स्लो होगा, और टॉक्सिक इफेक्ट्स वो हैं यहाँ पे हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस कॉज करेगा, ठीक है, जिसमें रैशेज होंगे। मतलब एक है स्टीवन जॉनसन सिंड्रोम, जिसमें जो है ना हमारी म्यूकस, हमारे म्यूकोजा, म्यूकोजा मतलब हमारे इंटरनल, हमारी बॉडी की लाइनिंग, ठीक है, म्यूकोजा, और उसके अलावा सारी स्किन, हर जगह जो है ना एलर्जिक रिएक्शन रैशेज कॉज हो जाएंगे, ठीक है। आप गूगल में आप तस्वीर भी दे सकते हैं स्टीवन जॉनसन सिंड्रोम की, एलर्जिक सीवियर हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस है, ठीक है, एलर्जिक टू sulfa drugs, ठीक है, ओके। तो ये उसका हो गया हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन। तो दो, और इसके अलावा जो है ना हीमोलिटिक एनीमिया भी कॉज करेंगे ये ड्रग, ठीक है। हीमोलिटिक एनीमिया कैसे, क्या अगर कोई पेशेंट है जिसमें जी सिक्स पी डी डेफिशिएंसी है उनमें, ठीक है, तो उसमें भी डोज रिड्यूस कर देंगे, क्योंकि इनकी वजह से जो है ना, अ, इनकी वजह से जो है ना मतलब कि आरबीसी जो है ना बस ज़िंदा है तो बस जी सिक्स पी डी की डेफिशिएंसी की, सॉरी डेफिशिएंसी नहीं, जी सिक्स पी डी एंजाइम की वजह से, ठीक है। तो बस यहाँ पे बस ख़त्म कर देते हैं this about the inhibitors of folate synthase. तो अब नेक्स्ट वीडियो में मैं रिडक्टेस की बात करूँगा, ठीक।